स्वागत है आपका एस एस CLASSES में। आज हम इस CLASSES में हम यहाँ से पढ़ेंगे, जो पढ़ेंगे पर्यावरण और पारिस्थितिकी के बारे में। आपको पता होगा भारत के आप कोई भी एग्जाम्स दीजिए उसमें पर्यावरण और पारिस्थितिकी से सवाल पूछे ही जाते हैं और बहुत ही बेहतरीन सवाल पूछे जाते हैं। चाहे आपका वो शिक्षक बहाली हो या भारत का कोई भी वन डे एग्ज़ाम हो, ऐसा कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा जिसमें यहाँ पे आपको Evs से सवाल यहाँ पे देखने को नहीं मिलेंगे। और Evs एक छोटा सा यहाँ पे टॉपिक है, इसीलिए थोड़ी देर के अंदर में थोड़ी देर के मतलब कि चार पाँच दिन के अंदर में ये पूरा का पूरा टॉपिक यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो ये आज का ये वीडियो जो है ये Part 1 होने वाला है। तो Part 1 में हम देखेंगे क्या कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पे Evs के बारे में दिया गया है। उसके बाद जैसे ही ये पूरा का पूरा यहाँ पे ख़त्म हो जाता है टॉपिक, तो इसको एक वीडियो में कंपाइल करके हम वीडियो अपलोड कर देंगे आपके लिए, ठीक है। तो कोई भी आप एग्जाम्स देने जाने, जाने वाले हों तो आपको लिए पर्यावरण बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो चलिए यहाँ पे क्लास को स्टार्ट करते हैं। पर्यावरण सबसे पहले देख लेते हैं कि आखिर में पर्यावरण है क्या चीज़ और पर्यावरण हमारे दैनिक जीवन में किस तरीक़ा से प्रभाव डालता है। तो पर्यावरण चीज़ मतलब से आप लोग को एक जहन में बात आता होगा, पर्यावरण मतलब वर्ण एक मतलब समझिए कि वर्ण मतलब क्या है कि चारों तरफ फैला हुआ चीज़। तो जो हमारे चारों तरफ है, चारों तरफ क्या है, स्थल, जल, वायु और मृदा का जो ये आवरण है, यही यहाँ पे पर्यावरण कहलाता है, यही इसी को हम पर्यावरण कहते हैं। पर्यावरण ना मनुष्य के दैनिक जीवन में बहुत ही बड़ा यहाँ पे प्रभाव डालता है। चाहे ऐसे देख सकते हैं कि आप दिन भर में क्या सुन रहे हैं, क्या देख रहे हैं, किस हवा में सांस ले रहे हैं, कौन से इन्वायरमेंट में आप रह रहे हैं, तो ये सारा जो चीज़ है बहुत ही ज़्यादा प्रभाव डालता है एक मनुष्य के जीवन में, यानी कि मानव के जीवन में। और जो पर्यावरण में जीवित एवं अजीवित संगठनों को यहाँ पे सम्मिलित किया जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि जो पर्यावरण है वो स्थल, जल, वायु और मृदा के से मिलकर बना हुआ है। इसमें कुछ चीज़ आपको जीवित मिलेंगे, कुछ चीज़ आपको अजीवित यानी कि मृत मिलेंगे, ठीक है। बाकी देख लेते हैं आगे क्या कुछ इसमें दिया गया है। पर्यावरण की संरचना और हम प्रकार देख लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया जो पर्यावरण का यहाँ पे संरचना और प्रकार है उसमें जीवित और अजीवित यानी कि दोनों तरीका का यहाँ पे चीज़ें सम्मिलित होती हैं, ठीक है। इनमें दो प्रमुख प्रकार को विभक्त किया जाता है पर्यावरण को, जिसमें कि शामिल होता है पहला प्रकार वो भौतिक पर्यावरण होता है। भौतिक पर्यावरण मतलब जो फिजिकल नेचुरल ने डायरेक्ट हमको दिए हुए हैं, और एक होता है बायोटिक यानी कि पर्यावरण में जो जीवित चीज़ है उसके बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। बाकी फिर से भौतिक पर्यावरण को यहाँ पे तीन टाइप में विभक्त किया जाता है। कौन कौन से? स्थल मंडलीय पर्यावरण, दूसरा जो होता है वायुमंडलीय पर्यावरण, और जो तीसरा होता है वो जलमंडलीय पर्यावरण होता है, ठीक है। बाकी जो दूसरा प्रकार है यहाँ पे कि जैविक पर, पर्यावरण की संरचना पौधों एवं मानव सहित जंतुओं द्वारा होती है। इनमें से मनुष्य एक महत्वपूर्ण कारक है। जैसे कि मैंने जैविक में बताया, अब यहाँ पे अच्छे से देख लेते हैं। पर्यावरण दो प्रकार के, जैसे कि मैंने ऊपर में बताया, एक जो पर्यावरण होता है वो जैविक पर्यावरण होता है जिसमें कि जीवित चीज़ें आते हैं, और दूसरा जो आता है वो भौतिक पर्यावरण आता है जो कि हमको मतलब प्रकृति ने डायरेक्ट रूप से दिया है। तो जब पहले हम देख लेते हैं कि अजीवित घटक यानी कि भौतिक पर्यावरण में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। पहला हो गया मृदा जिस पे हम रहते हैं, वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, जल जिसको हम ग्रहण करते हैं, पीते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ये भौतिक पर्यावरण होगा।
इसको ना पर्यावरण यानी कि जो प्रकृति है ना, वो प्रकृति हमको ये चीज़ डायरेक्ट रूप से इसको दिए हुए हैं। वहीं अगर के आते हैं जीवित घटक में, तो यहाँ पे पहले सबसे बड़ा जो अगर ये घटक है जैविक पर्यावरण है बायोटिक में, तो वो मनुष्य होता है, उसके बाद जंतु हैं और उसके बाद जो भी जीवाणु हैं और उसमें जो पादप हैं, ये सारा चीज़ जो है वो जैविक पर्यावरण के अंतर्गत में शामिल होते हैं। सवाल देखिए डायरेक्ट यहाँ से भी देखने को मिलते हैं। ये आपको लग रहा होगा कि ये छोटा चीज़ मैं बता रहा हूँ, आपसे डायरेक्ट यही पूछ लेगा इनमें से कौन सा जैविक पर्यावरण के घटक है, इसमें दे देगा जंतु, जीवाणु, पादप, इनमें से कोई नहीं, तो वहाँ पर आप लोग फंस जाइएगा। इसीलिए इस चीज़ को अच्छे से देख लीजिए, ये छोटा सा चीज़ है लेकिन बहुत ही बेहतरीन चीज़ है और बहुत बार सवाल ये पूछा जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पे इकोलॉजी। और सबसे बड़ी बात मैं अभी एक बार और बताना चाहता हूँ, जो भी लोग बिहार में शिक्षक बहाली के लिए Notes लेना चाहते हैं टीआरई के लिए, वो यहाँ पे पंद्रह सितंबर के बाद एप्लीकेशन से जाकर वहाँ पे ले सकते हैं SH classes के एप्लीकेशन से। इसका लिंक मैं एप्लीकेशन का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, या तो हमारे जो नीचे यहाँ पे दिए गए नंबर है इस पर भी हमको आप व्हाट्सअप करके कुछ क्वेरी हो तो वहाँ पे पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पे अपने क्लास को इसको हम आगे की ओर ले चलते हैं, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ पे आता है इकोलॉजी के बारे में बहुत सारा सवाल यहाँ पे पूछा जाता है कि पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी है क्या। तो इकोलॉजी जो पर्यावरण है और उसमें जीवित समूह के पारस्परिक संबंधों का जो अध्ययन कहलाता है वो पारिस्थितिकी कहलाता है, ठीक है। यानी कि देखिए ये पर्यावरण हुआ, पर्यावरण में कोई चीज़ वहाँ पर रह रहे हैं उसका और उस पर्यावरण के दोनों को संबंध है, यानी कि किस तरीके से वो रह रहे हैं, इस चीज़ को पारिस्थितिकी बोलते हैं, ये समझ लीजिए आप लोग, ठीक है। सबसे पहले जो इकोलॉजी का शब्द का प्रयोग किया गया था वो डायरेक्ट रूप से इकोलॉजी के शब्द शब्द प्रयोग नहीं किया गया था। इकोलॉजी को जो स्टार्टिंग में जो प्रयोग किया गया था ओइकोलॉजी यहाँ पे किया गया था, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो जो ओइकोलॉजी शब्द का प्रयोग सबसे पहले जो किए थे वो सर्वप्रथम अर्नस्ट हैकल ने किए थे। अब ये सवाल बार बार यहाँ पे सवाल पूछा जाता है कि सबसे पहले इकोलॉजी का प्रयोग किसने कहा किया था, या तक ये भी पूछ दिएगा आपसे कि सबसे पहले इकोलॉजी का शब्द का प्रयोग किस रूप में किया गया था, तो ओइकोलॉजी के रूप में यहाँ पे किया गया था। आप स्पेलिंग भी अच्छे से आप लोग देख लीजिए। तो सबसे पहले हैकेल ने किया था, कब किया था, तो अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किया था, आप लोग याद रखिएगा। बाकी जो इकोलॉजी का यहाँ पे जो हिंदी होता है वो क्या होता है, पारिस्थितिकी होते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि पारिस्थितिकी के कुछ शाखाएँ के बारे में, इसके ब्रांचेज के बारे में सवाल डायरेक्ट रूप से यहाँ से पूछा जाता है, तो आप लोग इसको ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला आता है स्वयं पारिस्थितिकी, और ज़्यादा हो सके जो यहाँ पे इंग्लिश लिखा हुआ है उसको आप लोग याद रखने की कोशिश करें, जिसे ऑइटिकोलॉजी यहाँ पे जो दिया गया है आप इसको याद रखिएगा, क्योंकि हिंदी में सवाल नहीं पूछेगा, आपको यही पूछेगा ऑइटिकोलॉजी से किससे संबंधित है, इसमें किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है। याद रखिएगा इसमें जो होता है स्वयं पारिस्थितिकी में एक व्यक्तिगत जाति और पर्यावरण के उसके संबंधों प्रभावों का यहाँ पे अध्ययन किया जाता है। जिससे कि ऑटोबायोग्राफी नहीं देखते हैं, यानी कि एक आदमी का जो बायोग्राफी होता है वही समझिए कि यहाँ पे ऑइटिकोलॉजी में भी किया जाता है। किसी एक व्यक्तिगत जाति और पर्यावरण के बीच में संबंधों का अध्ययन को क्या कहलाता है, स्वयं पारिस्थितिकी कहलाता है। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, ठीक है।
अगला आता है साइनेकोलॉजी। साइनेकोलॉजी क्या होता है, जैसे कि मैंने ऊपर में बताया कि एक व्यक्ति का जो होगा अध्ययन वो ऑइटिकोलॉजी कहलाएगा, ठीक है। बाकी दूसरा जो आता है कि समुदाय और पारिस्थितिकी जो है, समुदाय पारिस्थितिकी जिसको साइनेकोलॉजी बोला जाता है, इसमें एक ही स्थान पर पाए जाने वाले समस्त पादप और जंतु समुदायों की उनकी संरचना, व्यवहार, उनके स्थान, पर्यावरण के संबंध में अध्ययन क्या कहलाता है, समुदाय पारिस्थितिकी कहलाता है। आप लोग याद रखिएगा, जिसमें स्वयं पारिस्थितिकी में किसी एक व्यक्ति को पर्यावरण के साथ में रिलेशन किया जाता है, वही साइनेकोलॉजी में एक ही स्थान पर जितने भी वहाँ पे पादप और जंतु पाए जाते हैं उस सब का अध्ययन किया जाता है। तो ये दोनों में खास करके यही अंतर है। उसके बाद यहाँ आते हैं तो एक्वाटिक इकोलॉजी। एक्वाटिक मतलब आप समझ लीजिए जो भी चीज़ें पानी के अंदर में रहती है उसको एक्वाटिक बोलते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर में वही बात है कि स्वच्छ अर्णवलीय जल यानी कि जो मीठा जल होता है उसमें जो भी फ्रेश वाटर में पारिस्थितिकी पाए जाते हैं तथा जो भी यहाँ पे समुद्री जल के अंदर में पारिस्थितिकी पाए जाते हैं उसका यहाँ पे अध्ययन किया जाता है, किसमें, एक्वाटिक इकोलॉजी में। तो आप लोग इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो चौथा पॉइंट यहाँ पे आता है उसमें टेरेस्ट्रियल इकोलॉजी के बारे में हम सीखते हैं। टेरेस्ट्रियल पर इकोलॉजी का अगर हिंदी देखिएगा उसका हिंदी होगा स्थलीय पारिस्थितिकी के रूप में। तो इसमें आपको नाम से ही पता चल रहा है ऐसे पौधे, पादप, आवास जो भी चीज़ें हैं जो स्थल पर पाए जाते हैं यानी कि जो भूमि पर पाए जाते हैं उन सभी आवासों स्थानों को, को, को पारिस्थितिकी का अध्ययन क्या कहलाता है, टेरेस्ट्रियल इकोलॉजी कहलाता है। आप लोग इसको, इसको अच्छे से याद रखिएगा, सवाल पूछा जाता है, ठीक है। I hope कि आपको इतना अच्छा वीडियो लगा होगा, पसंद आया होगा वीडियो, जो भी मैंने चीज़ें बता रहे हैं समझ में आ रहा होगा आपका, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं कि जो पारिस्थितिकीय कारक होते हैं, जो इकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। वातावरण का प्रत्येक भाग जो जीवधारियों की संरचना एवं कार्यों पर प्रभाव डालता है उसको वातावरणीय अथवा इकोलॉजिकल फैक्टर्स बोलते हैं। यानी कि यही बोल रहा है कि इकोलॉजिकल फैक्टर्स क्या है, हम आपको नॉर्मल भाषा में बता रहे हैं। आपके ऊपर में जो भी पर्यावरण का प्रभाव पड़ रहा है कि आप जैसे मान चलिए कोई, कोई जो है कोई एक प्रदूषित हवा में सांस ले रहा है, कोई एक साफ हवा में सांस ले रहा है, कोई समझिए कि बहुत ही दूषित जल पी रहा है, कोई साफ जल पी रहा है, तो ये जो सारा चीज़ का मानव के ऊपर जो प्रभाव होता है वो किस रूप में प्रभाव होता है, कौन-कौन सा फैक्टर इसको इफेक्ट करता है, इसी के बारे में हम पढ़ते हैं यहाँ पे पारिस्थितिकीय कारक में, इकोलॉजिकल फैक्टर्स में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जैविक, जैविक कारक कौन-कौन सी होती है, ठीक है। जैविक कारक में सबसे पहले जो आता है वो प्रतियोगिता होता है, कंपटीशन होता है। इसको समझने के लिए हम आम भाषा में कहते हैं, जैसे मान के दो लड़के हैं, ए और बी दो लड़के हैं, एक लड़के को अच्छे से खाना पीना मिल रहा है, फ्रेश हवा मिल रहा है, अच्छे से रेस्ट करने का टाइम मिल रहा है, और दूसरा लड़का है हमेशा जो है वो टेंशन में रहता है, अच्छा सा इन्वायरमेंट में नहीं रहता है, खाना अच्छा नहीं खाता है। तो दोनों में से अच्छा विकास किसका होगा? तो लाजमी सी बात है जो अच्छा सबसे विकास होगा वो ए का होगा। तो प्रतियोगिता में वही है, ऐसे प्राकृतिक वातावरण में उगने वाले जाति पौधे अथवा अन्य जाति के पौधे, माने दो जाति के यहाँ पे पौधे हैं जिसमें कि हवा, जल और प्रकाश के लिए प्रतियोगिता होती है कि कौन सा पदार्थ, कौन सा पौधा का वहाँ पे ज़्यादा अच्छा हवा मिलेगा, जल मिलेगा, वो प्रकाश मिलेगा, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। उसके और उससे एक ये चीज़ निर्धारित होती है कि इस प्रतियोगिता में जो पौधे सक्षम एवं स्वस्थ होते हैं वो अच्छी तरह उगते हैं, यानी कि जिनको भी ये जो चार चीज़ें मैंने आपको बताएँ, तीन चीज़ें, हवा, जल और प्रकाश, जिस पौधे को ये चीज़ अच्छा मिलेगा, हवा मिलेगा, जल मिलेगा, सूर्य का प्रकाश मिलेगा, उनका जो यहाँ पे जो उनका ग्रोथ होगा वो अच्छा होगा, वृद्धि अच्छा होगा। जो कि जो दूसरा होगा जिनको इसमें कमी मिलेगी उसको यहाँ पे कम वृद्धि मिलेगी या तो वहाँ उनको मृत्यु भी हो सकती है। तो ये कंपटीशन के अंतर्गत में ये इकोलॉजिकल फैक्टर्स में आता है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। जब क्वेश्चन एमसीक्यू के रूप में कराएंगे उस समय और चीज़ें अच्छे से यहाँ पे आपको समझ में आएगा। दूसरा जो आता है वो परिजीविता होता है, पारासिटिज्म होता है, पैरासिटिज्म आपको याद रखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पर्यावरण में कवक, जीवाणु एवं विषाणु तथा कुछ उच्च वर्गीय आवृत बीजी पौधे जैसे कौन कौन सा याद रखिएगा, जितना यहाँ पे मैं नाम ले रहा हूँ ये नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कवक हो गया, जीवाणु हो गया, विषाणु हो गया, और कुछ आवृत बीजी पौधे होते हैं जैसे अमरबेल, शैवाल, ओरोबैका, वेलेनोफोरा, रिफ्लेसिया आदि जो है वो परजीवी के रूप में उगते हैं। अब परजीवी किसको बोलते हैं बस थोड़ा सा अगला लाइन में हम समझाते हैं। कुछ ऐसे पर्णहरिम होते हैं, मतलब कुछ ऐसे पौधे होते हैं जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है और वे सभी अपना भोजन स्वयं नहीं बना पाते हैं। बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जो खाना खुद से नहीं बनाते हैं, वो दूसरे पौधे के चूसकांगों से प्राप्त करते हैं, यानी कि जो उनके पास अंग होता है वो दूसरे पौधे से, वो दूसरे पौधे से उसको चूषण के द्वारा यानी कि चूसते हैं उनके रस को और अपना भोजन को वहाँ पे ग्रहण करते हैं। पौधों के इस गुण को परिजीविता कहते हैं और ऐसे पौधे को परजीवी कहते हैं। मैं एक अच्छे से आपको नॉर्मल भाषा में बता रहा हूँ। मान चलिए एक यहाँ पे कोई पौधा है और एक यहाँ पे ये कीड़ा है, ठीक है। कीड़ा क्या करता है, कीड़ा खुद से खाना नहीं बना रहा है, जो पौधा के चीज़ें हैं पौधा से रस को अपने ऊपर ये अपने ऊपर उसको ऑब्जर्व करके अपना पेट को भरता है, ठीक है। तो जो पौधा है तो पौधे के इस गुण को क्या बोलते हैं, परजीविता बोलते हैं। क्या बोलेंगे इसको, परिजीविता, परिजीविता बोलते हैं। और ये जो ये कीड़ा है जो कर रहा है उसको हम परजीवी बोलेंगे। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अब इसमें परजीवी कौन कौन से होते हैं, तो कवक, जीवाणु, विषाणु, अमरबेल, शैवाल, ओरोबैका, वेलेनोफोरा, रिफ्लेसिया, ये सब बहुत महत्वपूर्ण है। जो जो नाम ले रहे हैं समझने से ज़्यादा ये चीज़ आपसे सवाल पूछा जाता है। अगला आता है यहाँ पे कि पौधे पूर्ण रूप से परजीवी होते हैं जैसे अमरबेल, और कुछ जो परजीवी होते हैं वो आंशिक रूप आंशिक रूप से होते हैं जैसे लोरेंथस हो गया, विस्कम हो गया और चंदन का पौधा हो गया, ठीक है। परजीवी मतलब कोई कोई होता है कि पूरी तरह से दूसरे पौधे पर डिपेंडेंट है, कोई चीज़ हो गया कि थोड़ा सा खुद से ही खाना बना ले रहा है और थोड़ा है कि किसी और से प्राप्त कर ले रहा है, तो उसको आंशिक रूप से होते हैं। तो ये दोनों चीज़ आप लोग अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है।
इसी प्रकार जो कुछ पौधे होते हैं वो जड़ों पर तथा कुछ तनों पर परजीवी होते हैं, जिन्हें मूल परजीवी तथा स्तंभ परजीवी बोलते हैं। यानी कि जो मूल परजीवी जो जड़ पर डिपेंडेंट रहेंगे उनको मूल परजीवी, जो तना पर डिपेंडेंट रहेंगे उसको स्तंभ परजीवी कहा जाता है। आप लोग इसको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। बाकी अगर देखिएगा कि मूल रूप से परजीवी जो होता है, पूर्ण मूल परजीवी कौन कौन से होते हैं, तो एरोबैंकी जो है ये मूल रूप से परजीवी है। बाकी आंशिक मूल परजीवी का जो उदाहरण है जो चंदन हो गया, और पूर्ण स्तंभ परजीवी का जो यहाँ पे उदाहरण है वो अमरबेल हो गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बाबू, ऑप्शंस में दे देंगे, हवा तक नहीं लग पाएंगे कि क्या सवाल पूछ रहा है, अगर ध्यान से आप लोग नहीं देखेंगे तो, ठीक है। बाकी आंशिक स्तंभ परजीवी यानी कि तना पर जो आंशिक रूप से निर्भर रहते हैं उसमें कौन कौन से आते हैं, लोरेंथस आते हैं और विस्कम आते हैं। आप लोग इसको अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे नेक्स्ट जो पॉइंट है सहजीविता और माइकोराइजा, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आज के लिए हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर से जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्लास आपका कल इसी टाइम पे अपलोड किया जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, बाय।